नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, हम सातवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और आपके समक्ष आपके इतिहास विषय का आठवां अध्याय, जिसका नाम है आस्था एवं विश्वास। तो विद्यार्थियों, इस आठवें अध्याय का हमने अध्ययन किया। अब हमारे समक्ष इस अध्याय के प्रश्नोत्तर हैं जिन्हें हमें हल करना है। तो विद्यार्थियों, मैं आपको बता दूं कि इतिहास विषय में चाहे वो कोई भी चैप्टर क्यों ना हो, उसमें प्रश्नोत्तर जो पूछे जा रहे हैं वो इस प्रकार है कि आरंभ में कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ति वाले सवाल हैं, यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स वाले। किसी किसी चैप्टर में मिलान करने वाले सवाल भी हैं। इससे आगे विद्यार्थियों, कुछ सवाल लघु उत्तरीय हैं जिसको हम लोग शॉर्ट आंसर टाइप कहते हैं, और उसके बाद कुछ सवाल जो हैं वो दीर्घ उत्तरीय यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जिसका उत्तर जो है वो लंबा होगा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि इस चैप्टर में जो सवाल हैं उनको हम कैसे हल कर पाते हैं। तो विद्यार्थियों, आप देख सकते हैं शुरुआत आपका इसी तरह से फिल इन द ब्लैंक्स वाले सवाल से है, और शुरुआत में देखिए यहाँ पे छः सवाल हैं। तो इन छः सवालों में क्या-क्या जवाब हो सकते हैं उसे हम देखते हैं। तो पहला क नंबर जो सवाल है उसमें आप देखिए नयनार और अलवार साधु संत, फिर खाली स्थान है प्रवृत्ति के होते थे, इसमें होगा विद्यार्थियों घुमक्कड़, यानी कि नयनार और अलवार साधु संत घुमक्कड़ प्रवृत्ति के होते थे। आपको पता है विद्यार्थियों, नयनार और अलवार साधु जो हैं इनका संबंध तमिलनाडु राज्य से है। आगे है अलवार संतों में एकमात्र महिला संत कौन थी? तो इसका उत्तर होगा अंडाल। इसके अलावे अगला सवाल है शंकराचार्य का दर्शन क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर है अद्वैतवाद, है ना। इसके आगे है वीर शैववाद, वीर शैववाद कर्मकांड और मूर्ति पूजा के विरोधी थे। अगला सवाल है विद्यार्थियों, सूफी संतों ने हिंदू मुस्लिम एकता को प्रोत्साहित किया। और फिल इन द ब्लैंक्स में अंतिम सवाल है गुरु नानक के उपदेश आदि ग्रंथ में संकलित है। तो इस प्रकार से ये कुल छह प्रश्न हुए विद्यार्थियों।
आपको पाठ के अंतर्गत मैंने बताया था कि सिखों के जो पांचवें गुरु अर्जुन देव थे, उन्होंने गुरु नानक देव के जो जो उनके विचार थे उनको संकलित किया था और संकलन के पश्चात जो ग्रंथ तैयार हुआ उसका नाम हुआ आदि ग्रंथ। ठीक है विद्यार्थियों, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला सवाल क्या है। अच्छा, अगला सवाल मिलान करने वाला है जिसमें कि जोड़ी लगाना है। ठीक है, तो इसमें विद्यार्थियों आप लोग देखिए, दो साइड देखिए, एक साइड संतों के नाम है और दूसरे तरफ जो है स्थान के नाम है। इसमें लिखा हुआ है शंकर देव, मोइनुद्दीन चिश्ती, रामानुज, गुरु नानक और कबीर। और स्थान के नाम में है अजमेर, असम, राजस्थान, वाराणसी और तलवंडी। तो विद्यार्थियों आप देख सकते हैं इसका मिलान मैंने किया हुआ है। शंकर देव, शंकर देव का संबंध असम राज्य से है। मोइनुद्दीन चिश्ती, इनका संबंध अजमेर से है, अजमेर यानी राजस्थान। रामानुज का संबंध जो है वो कहाँ से है आप देख सकते हैं, वाराणसी। गुरु नानक देव जी का संबंध है तलवंडी से और कबीर का संबंध है राजस्थान से। तो ठीक है विद्यार्थियों, हम आगे बढ़ते हैं। अब कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हमारे समक्ष हैं। तो अगला सवाल है, दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? ये क नंबर सवाल है। तो इसका उत्तर होगा विद्यार्थियों, दक्षिण भारत में सातवीं से बारहवीं शताब्दी के मध्य शैव यानी कि नयनार और वैष्णव यानी कि अलवार संप्रदायों ने धार्मिक आंदोलनों का नेतृत्व किया। तो फिर से सुन लीजिए विद्यार्थियों, दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन का नेतृत्व शैव यानी कि नयनार और वैष्णव यानी कि अलवार संप्रदायों ने किया। ठीक है विद्यार्थियों, अब हम आगे बढ़ते हैं। ख नंबर सवाल है, श्रीमद् भागवत गीता, जिसे हम लोग गीता कहते हैं, तो श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार मनुष्यों को पुनर्जन्म से मुक्ति कैसे मिल सकती है? श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार मनुष्यों को पुनर्जन्म से मुक्ति कैसे मिल सकती है? तो इसका उत्तर होगा विद्यार्थियों, श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार मनुष्य यदि भक्ति भाव से ईश्वर की शरण में जाए तो उसे पुनर्जन्म के बंधन से मुक्ति मिल सकती है। ठीक है, श्रीमद् भागवत गीता के अनुसार मनुष्य यदि भक्ति भाव से ईश्वर की शरण में जाए तो उसे पुनर्जन्म के बंधन से मुक्ति मिल सकती है। ठीक है, ग नंबर सवाल है, लोग सूफी संतों के मजार पर क्यों जाते हैं? लोग सूफी संतों के मजार पर क्यों जाते हैं? तो इसका उत्तर है, लोग सूफी संतों की मजार यानी समाधि स्थल पर अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित करने जाते हैं। कई लोग अपनी मन्नतें लेकर भी इन स्थानों पर जाते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, अब अगला सवाल है, मीराबाई के भक्ति गीतों को क्या कहा जाता है? मीराबाई के भक्ति गीतों को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर होगा, मीराबाई के भक्ति गीतों को पदावली कहा जाता है। क्या कहते हैं? पदावली। ठीक है, पदावली में मीराबाई ने कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को व्यक्त किया है। विद्यार्थियों, आपके समक्ष अगला सवाल है, रामचरितमानस के रचनाकार कौन हैं? रामचरितमानस के रचनाकार कौन हैं? तो इसका उत्तर होगा, रामचरितमानस के रचनाकार गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ गए होंगे। अब हम लोग कुछ और आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कबीर द्वारा अभिव्यक्त प्रमुख विचार क्या-क्या थे? कबीर यानी कि संत कबीर, संत कबीर द्वारा अभिव्यक्त प्रमुख विचार क्या-क्या थे? ठीक है, तो विद्यार्थियों आप स्क्रीन पे देखिए, कबीर स्वतंत्र विचार के चिंतक थे। कबीर कैसे विचार के चिंतक थे? स्वतंत्र विचार के। उन्होंने तत्कालीन समाज के दोनों धर्मों, दोनों धर्मों यानी हिंदू और मुस्लिम, मुस्लिम है ना, तो उन्होंने तत्कालीन समाज के दोनों धर्मों की बुराइयों की खुलकर आलोचना की। कबीर हिंदू मुस्लिम समन्वय और एकता के पक्षधर थे। वे धर्म सुधारक के साथ साथ एक समाज सुधारक अधिक थे। कबीर ने जात पात, मूर्ति पूजा तथा अवतार सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया। उन्होंने संन्यास मार्ग नहीं बल्कि परिवार के साथ रहते हुए भी धार्मिक एवं सामाजिक कुरीतियों एवं अंधविश्वासों पर आघात किया। वास्तव में कबीर ने मन की पवित्रता को ही सबसे ऊंचा धर्म बताया। तो समझ में आया होगा बच्चों। आगे है, बाबा गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी? बाबा गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी? तो इसका उत्तर होगा विद्यार्थियों, बाबा गुरु नानक एकेश्वरवाद में विश्वास करते थे। उन्होंने निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल दिया।
उन्होंने निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल दिया। गुरु नानक देव संत होने के साथ साथ समाज सुधारक और धर्म सुधारक भी थे। उन्होंने जीवन में सादगी और सचरित्रता पर बहुत बल दिया है। अब अगला सवाल है, मध्यकाल में लोग तीर्थ यात्राएँ क्यों करते थे? सॉरी विद्यार्थियों, अगला सवाल है, चिश्ती संप्रदाय भारत में अधिक लोकप्रिय क्यों हुआ? चिश्ती संप्रदाय भारत में अधिक लोकप्रिय क्यों हुआ? तो इसका उत्तर है, चिश्ती संप्रदाय के लोकप्रिय होने के अनेक कारण थे। चिश्ती संप्रदाय के लोकप्रिय होने के यानी पॉपुलर होने के अनेक कारण थे। चिश्ती संप्रदाय साधारण वेशभूषा में रहते थे। उनके शुद्ध और सरल आचरण और साधारण रहन सहन ने आम जनता को काफ़ी प्रभावित किया। वे साधारण घास फूस की झोपड़ियों में रहते हुए बादशाहों के कीमती तोहफों को ठुकरा दिया करते थे। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला सवाल है, मध्यकाल में लोग तीर्थ यात्राएँ क्यों करते थे? तीर्थ यात्राएँ तो आज भी करते हैं, तो आज की परिस्थितियों से आप समझ सकते हैं कि मध्यकाल में लोग तीर्थ यात्राएँ क्यों करते थे। लेकिन विद्यार्थियों, मध्यकाल में तीर्थ यात्रा पैदल ही किया जाता था। आजकल तो बहुत सारे साधन हैं और कम समय में हम तीर्थ यात्रा कर लेते हैं। तो चलिए, जब राजाओं द्वारा, इसका उत्तर है, जब राजाओं द्वारा धार्मिक स्थलों पर विशाल मंदिर बनाए जाने लगे और तीर्थ स्थलों पर साधु संतों और आम लोगों का इकट्ठा होना शुरू हुआ, तो वहाँ संत लोगों के उपदेश और आध्यात्मिक उन्नति के लिए लोगों की आवाजाही बढ़ने लगी। लोग मंदिरों के दर्शन के लिए और आध्यात्मिक उन्नति के लिए तीर्थ यात्राएँ करने लगे। ठीक है, तो आप समझ रहे हैं विद्यार्थियों। अब आगे है, शंकराचार्य के प्रमुख संदेश क्या थे? शंकराचार्य के प्रमुख संदेश क्या थे? तो इसका उत्तर आप ध्यान से देखें और जहां आपको लगेगा कि ये उत्तर आपको अच्छा लग रहा है उसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसको अच्छी तरह से अपनी अभ्यास पुस्तिका में भी लिख सकते हैं। तो चलिए हम शंकराचार्य के प्रमुख संदेशों को देखते हैं। भक्ति परंपरा के प्रथम प्रचारक शंकराचार्य को माना जाता है। शंकराचार्य ज्ञान मार्गी थे।
जगत को मिथ्या तथा ब्रह्मा को सत्य मानते थे। ईश्वर प्राप्ति के लिए उन्होंने ज्ञान मार्ग पर बल दिया। उनका दर्शन अद्वैतवाद के नाम से प्रसिद्ध है। अद्वैतवाद का अर्थ है ईश्वर ही सत्य है। उन्होंने सांसारिक मोह माया को छोड़ संन्यास लेने और ब्रह्म की सही प्रकृति को समझने पर बल दिया। उन्होंने मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान के मार्ग को अपनाने का उपदेश दिया। ठीक है, अब आपके समक्ष अध्याय आठ का अंतिम सवाल है, सूफियों के आचार व्यवहार कैसे थे? यानी सूफी संतों के आचार व्यवहार कैसे थे? तो इसका उत्तर है, उनमें आपस में प्रतिद्वंदिता यानी कि कंपटीशन और वैमनस्य की भावना नहीं होती थी। यानी कि सूफी संतों में आपस में प्रतिद्वंदिता और वैमनस्य की भावना नहीं होती थी। वे परस्पर आदर और समझौते की नीति का अनुसरण करते थे। इनका व्यवहार भक्ति आंदोलन के संतों की तरह ही होता था। साहित्य, भाषा, दर्शन और संगीत के विकास में भी सूफियों का काफ़ी प्रभाव था। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार से जो भी प्रश्न आपके पाठ संख्या आठ पे उपलब्ध था उसका उत्तर मैंने बनाने का प्रयास किया। और आप कोशिश कीजिएगा टेक्स्ट बुक को आप खूब ध्यान से पढ़िए ताकि आप खुद से और अच्छे उत्तर लिख सकें। ये उत्तर भी सही हैं, आप चाहें तो इन इनको दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। आपका लिखने का तरीका चाहे जो भी हो, लेकिन उसमें स्पष्ट उत्तर झलकना चाहिए, इसका आप ध्यान रखेंगे। तो ठीक है विद्यार्थियों, इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद विद्यार्थियों, जोहार विद्यार्थियों।